Hello and welcome to the Milestone Vlogs. दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे मैलानी बहराइच रेल सेक्शन के बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि इस चैनल पे अपलोड होने वाले सारे वीडियोस आपको परमानेंटली मिलते रहें। दोस्तों, बात करते हैं हम मीटर गेज रेल सेक्शन के बारे में। तो दोस्तों, मैंने इस वीडियो को पलिया कला से कैप्चर किया। दोस्तों, जब मैं यहाँ पे पहुँचा तो मुझे यहाँ पर एक मीटर गेज का रैक दिखाई दिया। जब मैंने अधिकारियों से बात की तो उन्होंने बताया कि कोरोना पैंडमिक के चलते इस ट्रेन को अनिश्चित काल के लिए बंद कर दिया गया है। दोस्तों, फ़िलहाल यहाँ पर zero five three six two Mailani Bahraich express का रैक पलिया कला रेलवे स्टेशन पे खड़ा है और इसके लोगों को यहाँ से मैलानी जंक्शन भेज दिया गया था। lockdown की वजह से दोस्तों इस रेल सेक्शन को बंद करना पड़ा एक बार फिर से। दोस्तों, जब मैं यहाँ पे पहुँचा, मेरे साथ मेरे भैया पवन जी भी मौजूद थे, उन्हीं के सहयोग से मैं इस वीडियो को शूट कर पाया। थैंक यू पवन भैया फॉर सपोर्ट। एंड दोस्तों, फ़िलहाल यहाँ पर सबसे बड़ी बात तो यही है कि एक बार फिर से लोगों को परेशानी यहाँ पे होने वाली है, क्योंकि जिन लोगों को मैलानी से लेकर और बहराइच तक यात्रा करनी होती थी उनके लिए ये ट्रेन एक सस्ता और सरल माध्यम है यात्रा करने के लिए। तो दोस्तों, यहाँ पर कहीं ना कहीं से एक बार फिर से काफ़ी परेशानियाँ होने वाली हैं लोगों को, क्योंकि ट्रेन को फिर से बंद कर दिया गया है। दोस्तों, हालांकि lockdown की वजह से ये फ़ैसला लिया गया है और देश में जो अन्य जगह पर भी जो ट्रेन्स चल रही थी, लोकल ट्रेन्स, उनको भी फ़िलहाल यहाँ पर बंद किया गया है। और अगर हम बात करें मैलानी बहराइच रेल सेक्शन के बारे में तो दोस्तों फ़िलहाल तो ट्रेन्स को अनिश्चित काल के लिए बंद किया गया है, क्योंकि यहाँ पर अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है कि lockdown कितने दिन का रहेगा और ये ट्रेन लगभग कितने दिन तक बंद रहेगी। तो दोस्तों, उम्मीद तो यही की जा सकती है कि जल्दी से जल्दी हमारे देश में जो कोरोना महामारी फैली है उससे निजात मिले और देश में फिर से पहले की तरह ट्रेन्स चला दी जाएं। और दोस्तों, पलिया कला रेलवे स्टेशन पे जब मैं पहुंचा पवन भैया के साथ, तो यहाँ पर बिल्कुल स्टेशन परिसर बिल्कुल खाली पड़ा था, लेकिन यहाँ पर जो रेलवे का स्टॉल है, जो दुकान है यहाँ पे, वो खुली हुई थी। हालांकि मैंने कोरोना गाइडलाइंस के चलते मैंने दुकानदार से बात नहीं की, मैं यहाँ पे किसी से मैंने बात नहीं की इसके बारे में कि कैसे क्या हुआ है कैसे नहीं। तो दोस्तों, फ़िलहाल यहाँ पर मैंने ये छोटा सा वीडियो पवन भैया के साथ शूट किया था। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा। अभी ये साफ़ नहीं कहा जा सकता कि ये ट्रेन कितने दिन तक बंद रहेगी, लेकिन जैसे ही ये रेल रूट फिर से चालू होता है तो मैं आपके लिए एक बहुत अच्छा सा वीडियो इस रेल रूट को लेकर आऊँगा और कोशिश करूँगा कि जल्दी से जल्दी ये रेल रूट फिर से चालू हो जाए और मैं इसके बारे में आपको अपने यूट्यूब चैनल से जानकारी दूँ। तो दोस्तों, फ़िलहाल आज के वीडियो में इतना ही। एक छोटा सा वीडियो मैंने आपके लिए ये शूट किया था पलिया कला से। और दोस्तों, फ़िलहाल यहाँ पर काफ़ी सारी असुविधाएँ लोगों को होने वाली है, जिन लोगों को इस रेल रूट पर यात्रा करनी है उनके लिए काफ़ी परेशानियां होने वाली हैं, बिकॉज़ एक सीधा माध्यम था मैलानी जंक्शन से लेकर बहराइच तक ये जो ट्रेन चल रही थी। तो दोस्तों ट्रेन बंद होने की वजह से फ़िलहाल परेशानियां तो होंगी, लेकिन अगर lockdown के बाद इस ट्रेन को जल्दी से जल्दी चालू किया जाएगा तो बहुत ही अच्छा होगा। तो दोस्तों फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching friends, अपना ख्याल रखिएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल। जय हिंद, वंदे मातरम। एक अच्छी सी वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे। Good bye.